हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। इस वीडियो में बातें करने वाले हैं हम Indian coast guard Navik DB GD और यांत्रिक के एग्जाम के बारे में। आप में से बहुत बच्चों का हमारे पास कमेंट आ रहा था एग्जाम को लेकर, तो उन सभी सवालों के जवाब देने वाले हैं हम। डाउट स्पेशली वीडियो रहने वाला है और आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, इन पांचों के बारे में स्पेशल बात करेंगे। तो आप प्लीज़ वीडियो पूरा देखना, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी तरीके। मेरा नाम राम है, आप देखें Gee Study. चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। दोस्तों एग्जाम को लेकर आपका जो भी सवाल हो तो अभी नीचे कमेंट कर देना, हम आपके एग्जाम से पहले पहले सभी सवालों को जवाब देने वाले हैं। और हम Gee Study चैनल के नाम से टेलीग्राम अकाउंट बना लिया है, ज्वाइन कर लो। वहाँ पर हम आपके लिए क्विज़ करा रहे हैं, डेली आपके लिए क्विज़ आ रहे हैं और जानकारी हम आपको टेलीग्राम पर देते रहते हैं। तो अब बात करते हैं आपके क्वेश्चन के बारे में। क्यू एन ए वीडियो रहने वाला है तो प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच करना। पहले बात करते हैं Physical के बारे में, जिसके ऊपर आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि सर हमारा एग्ज़ाम होने के बाद Physical कब होने वाला, Physical एग्ज़ाम पीएफटी कह सकते हैं। तो आपको बता दें, आपका ये भी डाउट था कि सर एग्ज़ाम और Physical एक ही दिन होने वाले हैं जैसा पिछले साल होता था। नहीं मेरे भाई, आपका Physical और एग्ज़ाम अलग अलग होने वाला है। एग्ज़ाम अलग होगा और Physical अलग होगा। और 20 तारीख से एग्ज़ाम शुरू है, ये तो आपको पता है। कल इसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा सत्रह तारीख को। जब भी आएगा सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं, तो चैनल सब्सक्राइब कर लो। तो आपको बता दें आपका Physical कब होने वाला है। आपके एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद ऑलमोस्ट डेढ़ महीने के अंडर आपका Physical करा दिया जाएगा आईसीजी की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। हम कह सकते हैं अप्रैल की एंड में आपका Physical होने वाला, नहीं तो मई में 101% आपका Physical होगा। तो देख लेना दोस्तों, आपके पास डेढ़ महीना सवा महीना तैयारी करने के लिए Physical की। बाकी आप नोटिफिकेशन देख लेना, हमने टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दिया, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा नेविक डीबी जीडी और यांत्रिक का। तो ये वाली बात आप समझ गए होंगे कि आपका Physical कब होने वाला है। अप्रैल की लास्ट वीक में शुरू हो जाएंगे Physical या मई में आपका Physical होने वाला है, तीनों का, नेविक डीबी जीडी और यांत्रिक का। अब बात करते हैं सर कोस्ट गार्ड का रिजल्ट कब आने वाला। तो हम आपको बता दें, मान के चलो कि आपका एग्ज़ाम है बीस या इक्कीस तारीख को, ठीक है। तो आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है। एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद ऑलमोस्ट अठारह से बीस दिन के अंडर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, घोषित कर दिया जाएगा आईसीजी की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, हम कह सकते हैं अप्रैल की सेकंड वीक में सेकंड वीक में आपका रिजल्ट आ जाएगा नेविक डीबी जीडी और यांत्रिक का तीनों का। मार्च में आपका एग्ज़ाम होने वाला है, तो नोटिफिकेशन में क्लियर दे रखा है कि आपके एग्ज़ाम होने के बाद बीस दिन में आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ये वाली बात भी आप समझ गए होंगे। अब आगे बात करते हैं हम, क्या सर नेविक डीबी जीडी दोनों पेपर पास करने होंगे? हमने डीबी में अप्लाई करा है तो हमें जीडी देना होगा क्या, और जीडी में अप्लाई करा है तो डीबी पास करना होगा, या हम खाली जीडी पास करके सिलेक्शन हो जाएगा हमारा? तो हम आपको बताएं, प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच करो, स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देंगे।
यदि आपने डीबी में अप्लाई करा है तो सेक्शन फर्स्ट ही आपको देना होगा। यदि ये क्वालिफाई कर लिया है तो आपका सिलेक्शन हो चुका है डीबी में खाली। ठीक है मेरे भाइयों, ये बात आप समझ गए होंगे। और यदि आपने जीडी में अप्लाई करा है तो आपको सेक्शन फर्स्ट और सेक्शन सेकंड दोनों ही क्वालिफाई करने होंगे कंपलसरी, यहाँ पर देख सकते हैं, और दोनों ही पास करने होंगे। इसमें दोस्तों पासिंग मार्क दे रखा है, देख लेना। जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए तीस है और एस सी एस टी वालों के लिए सत्ताईस है डीबी वालों के लिए। और जीडी में दोस्तों जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए बीस नंबर का रखा है, एस सी एस टी वालों के लिए सत्रह नंबर का। तो दोनों ही कंपलसरी आपको पास करने हैं। ऐसा नहीं है कि आप डीबी क्वालिफाई कर लेते हो, आप सोच रहे हो कि सर हमने जीडी में अप्लाई करा है तो हमारा डीबी क्वालिफाई हो चुका है तो सिलेक्शन हो जाएगा डीबी में, नहीं होगा मेरे भाई। जीडी में आपको दोनों ही सेक्शन पास करने होंगे, डीबी वाला भी और जीडी वाला भी। आप समझ गए होंगे जो हम आपको बताना चाह रहे हैं। तो कुल मिलाकर आपको दोनों ही पेपर पास करने होंगे, नेविक डीबी का और नेविक जीडी का, तभी आपका जीडी में सिलेक्शन होने वाला है। तो सब कुछ जानकारी हमने आपको बहुत पहले ही वीडियो में बता दिया है, और जानकारी लेना चाहते हैं तो चैनल पर जाइए, वीडियो देख लेना दोस्तों, आपको वीडियो मिल जाएगा। नेविक जीडी डीबी के लिए स्पेशल हमने वीडियो बना रखा है। अब बात करते हैं हम, ये वाला डाउट आपके समझ में आ गया होगा, पूरी जानकारी हमने आपको बता दी है इसके बारे में भी। अब आगे बात करते हैं कि सर पेपर किस प्रकार कराया जाएगा, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। इसके ऊपर भी आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था, तो हम आपको बता दें आपका जो पेपर होने वाला है ऑनलाइन होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन आपका पेपर होगा, ऑफलाइन नहीं होने वाला है। हाँ पहले होता था दोस्तों ऑफलाइन, लेकिन इस बार नहीं, ऑनलाइन आपका पेपर होने वाला है, सबसे अच्छी बात है। और दूसरी बात आपको बता दें, Negative Marking है या नहीं है, हालांकि इसके ऊपर हम आपको बता चुके हैं, लेकिन बहुत बच्चों का कमेंट आता रहता है, ये लास्ट वीडियो बना रहे हैं, सब कुछ जानकारी इस वीडियो में दे रहे हैं, तो प्लीज़ वीडियो पूरा वॉच करो। Negative Marking इसमें नहीं होने वाली है, ठीक है। ये बेनिफिट आपको अलग मिलेगा, इसका फ़ायदा मिलने वाला है आपको। तो आप पूरे में सब पूरे करके आना, ये मत सोचना कि Negative Marking है तो कम क्वेश्चन करें, जितने आते हैं उतने ही क्वेश्चन करें, नहीं मेरे भाई, आप पूरे में सब पूरे क्वेश्चन करके आना, इसमें बेनिफिट आपको मिलने वाला, Negative Marking नहीं होने वाली है। अब आगे बात करते हैं कि सर पेपर जो आने वाला है किस भाषा में आएगा हमारा पेपर। इसके ऊपर भी बहुत बच्चों का हमारे पास कमेंट आया था, तो हम आपको बता दें टेंशन मत लो, आपका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में आने वाला है। ऐसा मत सोचिए कि खाली हमारा पेपर इंग्लिश इंग्लिश में आएगा, नहीं मेरे भाई, हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर आने वाला है। यदि इंग्लिश में पेपर आता आपका तो नोटिफिकेशन में साफ साफ दिया होता, एग्जाम पैटर्न में लिखा होता कि एग्ज़ाम जो आने वाला है, पेपर जो कराया जाएगा इंग्लिश इंग्लिश में कराया जाएगा। ऐसा कुछ भी नोटिफिकेशन में नहीं दिया है। नोटिफिकेशन हमने टेलीग्राम प्रोवाइड कर दी है, आप देख लेना, अच्छी तरह से पढ़ लो। तो नोटिफिकेशन में कहीं भी ऐसा कुछ नहीं दिया है, आपका पेपर इंग्लिश में आने वाला है, हिंदी में, बोथ दोनों लैंग्वेज में आपका पेपर आएगा। टेंशन मत लो, तैयारी करो, कम टाइम है आपके पास। बाकी सब कुछ जानकारी हमने आपको दे दिया है। Negative Marking इसमें नहीं होने वाली है, तो आप इसका फ़ायदा उठाना। यदि आपका सपना है आईसीजी में जाना, इंडियन कोस्ट गार्ड में जाना, तो इस सपने को अधूरा मत छोड़ना, पूरा करना है इस बार दोस्तों।
बाकी इस वीडियो में सबको जानकारी हमने आपको बता दिया Physical कब होने वाला है। आपके ऑनलाइन एग्जाम खत्म होने के बाद सवा या डेढ़ महीने बाद आपका Physical कराया जाएगा आईसीजी की तरफ से। और रिजल्ट कब आएगा, वो आएगा दोस्तों अप्रैल की सेकंड वीक में, ठीक है। अप्रैल की सेकंड वीक में आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा नेविक डीबी जीडी और यांत्रिक का। और नोटिफिकेशन में साफ साफ दिया हुआ है, देख लेना दोस्तों। जब आपका एग्जाम हो जाएगा उसके बीस दिन बाद जारी कर दिया जाएगा आपका रिजल्ट, ठीक है। ये वाली बात भी आप समझ गए होंगे। और पेपर दोनों ही आपको पास करने होंगे नेविक डीबी जीडी का, यदि आपने जीडी में अप्लाई करा है। और यदि आपने डीबी में अप्लाई करा है तो खाली आपको डीबी डीबी क्वालिफाई करना होगा, ये वाली बात भी आप समझ गए होंगे। और पेपर किस प्रकार का जाएगा दोस्तों, ऑनलाइन आपका पेपर होने वाला है, तो इस बात का ध्यान रखना दोस्तों, ऑफलाइन नहीं होने वाला। बहुत बच्चे कह रहे थे कि सर ऑफलाइन पेपर होगा, नहीं मेरे भाई, ऑनलाइन आपका पेपर होने वाला है। Negative Marking इसमें नहीं होने वाली, हम आपको बता चुके हैं। और Exam Language हिंदी और इंग्लिश दोनों में होने वाला, टेंशन फ्री रहो, तैयारी करो दोस्तों आप सभी। तो सब कुछ जानकारी आपके डाउट्स को लेकर दे दी इस वीडियो में। अब बाकी आपके जो भी सवाल हो आप अपने एग्जाम से पहले पहले नीचे कमेंट कर देना, नहीं तो हम टेलीग्राम पर आ गए, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आप कुछ भी हमसे पूछ सकते हैं और डेली आपके लिए क्विज आ रहे हैं, तो ज्वाइन कर लो मेरे भाइयों। आपके एग्जाम से पहले पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको शेयर करने वाले हैं, पीडीएफ शेयर करने वाले हैं, तो ज्वाइन कर लेना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखना। जय हिंद।